शिवनी संसद्य चेत्र में टिकेट वित्रंग के बात से बिजेपी में लागाता घमासान हो रहा है तरसल पार्टी ने वर्तमान संसर पोथ सियं भगत का टिकेट काट कर धाल से विसेन को अपना उम्मीद्वार बनाया है इसी बात से नारास चल रहे हैं पोथ सियं निर्दल कर दिया आपको बता दे कि पार्टी द्वारा लाक मनाने की कोशिश की गई बाउजुद इसके बहुत सियं ने अपना नामंकन वापस नहीं लिया पार्टी से नारास चल रहे हैं बहुत सियं भगत ने निर्दली फॉर्म बर दिया है आज आकरी तारिक होने के इफशा का निशान मिला है इसी के चलते शिवनी और बालागाट विदान सभा के भाजपा कारिकरता और पदादी कारी सिह के समर्थन में उतर गए हैं और शिवनी के जिला कारियले में इस्तिफों का दोर सुरू हो गया है वहीं आज गोपाल गन छेतर से रानू साहू मंडल अध्यक्ष के नेतरोत में सक्तर लोगों ने अपना इस्तिफा लेकर बीजेपी कारेले पहुँचे वहीं उनका कहना है कि कल भी छपारा चमारी छेतर के दोसों कारी करता और पदादी कारी बीजेपी की प्रात्मिक सदस से स्तिफा देने वाले हैं, ऐसा माना जारा है कि यदि धाल सियंके खिलाफ इस प्रकार का विरोध चलता रहा है धाल सिय विजेपी से टिकेट मिलने के बाद भी तिसरे स्तान पर खिसक सकते हैं, वहीं लोगों का कहना है की जीते हुए परतियासी भगत सियंका टिकेट अब देखना है कि पार्टी अपने नाराज कारे करता वो पदादी कारे को किस प्रकार मनाती हैं। अब कितने लोगों ने इस्तिपा दी और कल कितने लोग दे सकते हैं। जो दतनी बड़कमारी जाने का मार्क था बहुत खराब। वो मार्क एक 85 लाग का एक 90 लाग का रोड बना, डाइनिंग हॉल बना, लाइब्रेरी बनी 25 लाग की, विज्ञान भग्या बनी 8 लाग की, दस लाग का गाडन बना। और भी मैं काम गिना नी सकता, इतने काम हुए हैं। वैसे ही एक लाग की संग्या में हम जीतेंगे, और ये भारती अंता पाड़ी की दखा देंगे, काम करने वाली की वैल्यू होती है, निस्क्रीबेक्तिक कोई वैल्यू में। वच्च माँ संग्यू